आज मैं आपको लूर्द की माता मर्यम के पर्व के विशय में बताऊंगा क्रीष्ट में मेरे प्रिय भाईयों और बेहनों हर साल 11 फरवरी को संपूर्न कलीसिया लूर्द की माता मर्यम का पर्व बनाती है फ्रांस देश में लूर्द के मासाबिल पहाडियों की एक गुफा में कुवारी मा मर्या ने बर्णदित को 11 फरवरी 1858 में दिव्य दर्शन दिये थे तब संप बर्णदित की उम्र 14 वर्ष थी बर्णदित के वर्णन अनुसार एक सुन्दर जवान महिला जो उनसे काफी उची नहीं थी उजुवल वस्त्रधारन किये हुए थी और उनके हातों में एक लंबी रोजरी थी उस महिला ने थोड़ा जुक कर बर्णदित को नमस्कार किया और फिर बर्णदित को ऐसा लगा कि वह महिला उनसे प्राथना करने का आववान कर रही है जब संद बर्णदित ने रोजरी माला विंती शुरू की तो उस महिला ने अपने हातों की रोजरी की मोतियों को वो फेरने लगी लूर्द के उस पवित्र स्तल पर जहां पर माता मरिया ने बर्नदित को दर्शन देते हुए कहा था कि पापियों के लिए प्रात्ना करो और पश्चाताप करो 25 फरवरी 1858 की एक घटना जो संद बर्नदित हमें बताती है कि उजुवल वस्त्र पहने हुए उस महिला ने उन्हें दिव्य दर्शन देते हुए उस गुफा की ओर जाकर गड़े से पानी पीकर हात मूध होने को कहा जब बर्नदित स्वयम उस गड़े के पास पहुची तो वहां मेला पानी था और धीरे धीरे उस गड़े को वो खोदने लगी वह मेला पानी साफ होता गया और वहां से जर्ना बहने लगा आज वह जर्ना काफी बड़ा हो चुका है और वहां से 32,000 गैलन लिटर पानी भरा जाता है वह एक जर्ना चमतकारिक जर्ना है जहां पर काफी लोग चंगाई प्राप्त करते हैं संद बर्नदित के नाम पूछे जाने पर उस महिला ने बताया कि मैं निश्कलंग गर्भागमन हूँ और 16 जुलाई 1858 में उस कुवारी मा मरिया ने बर्नदित को एक संदेश दिया प्राथना करो पश्चाताप करो पापियों के लिए प्राथना करो जुलूस निकालो और इस पहाड़ पर एक गिर्जा घर बनाओ आज प्रतिवर्ष उस तीर्थ स्थल पर जहां पर कुवारी मा मरिया ने दरशन दिये थे काफी लोग तीर्थ यात्रा पे आते हैं और वहाँ पर आकर अपने पापों की शमाय आचना करते हैं व्यक्तिगत आराधना करते हैं जुलूस में जाते हैं और उस जर्ने पर स्नान करते हुए चंगाई प्राप्त करते हैं पहले सो वर्षों में पांच हजार लोगों ने चंगाई प्राप्त की थी और 58 चमतकार घोशित किये गए थी लूर्द के इस पवित्र स्तल पर आज गिर्जागर बनाया हुआ है में दिये थी इसलिए 11 फरवरी को हर साल हम लूर्द की माता मर्यम का पर्व मनाते हैं तो आईये क्रिष्ट में मेरे प्रिय भाईयों और बहनों हम लूर्द की माता मर्यम की मध्यस्ता द्वारा पापियों के लिए विशेश प्राथना करें और हमारे जीवन में पापों से मुक्ती पाने के लिए निरंतर कोशिश करते रहें